पिटो फर्स्ट वन जो है ट्रू और फॉल्स में अम्मा वाज रीडिंग अ बुक बिकॉज इट वाज़ीडे फॉर हर क्योंकि आज छुट्टी थी अम्मा की इसलिए अम्मा जो है वो बुक रीड कर रही है आप लिखेंगे टी ट्रू second, अनिल कलेब्ट ओन दस टूल फर ज्रॉक्स olsun रेड बॉक्स के लिए चड़ा था अनिल उपर? NO, false आप लिखेंगे F अनिल जो था वो ब्लू कलर के बॉक्स के लिए उपर चड़ा था दी फ्रूट सेलर दीड नॉत did not let Anil take the fruit from the pile true है fruit seller ने उसे fruit नहीं लेने दिया था the shopkeeper let Anil take the book that he wanted no false है गलत है नहीं लेने दी थी उसने जो वो को से चाहिए थी Anil को उसके बाद है Anil lifted the brown puppy from the top of the pile ये true है it is true then बिता first exercise जिसमे true and false है first one is true second false then true then false then true first one Amma was reading a book because it was holiday for her true है Anil climbed up climbed on the stool for the red box false है blue box के लिए वो उपर चड़ा था stool पे the fruit seller did not let Anil take the fruit from the pile true है fruit seller ने उसे fruit लेने नहीं दिया था क्योंकि वो सबसे नीचे वाला orange खीच रहा था the shopkeeper let Anil take the book that he wanted false है नहीं मिली थी Anil को क्योंकि वहां भी उसने वही हरकत की थी Anil lifted the brown puppy from the top of the file true जो सही है ठीक है इसके बाद है बिटा जो learning word है या neighborhood में जो places पाए जाते हैं यहाँ puzzle है आप puzzle में देख सकते हो के park, bank, school, building, hospital, street, bus stop, market, movie hall ये words कुछ help box में दिये गए हैं आपको ये puzzle में ढूंडने है ये जो puzzle नीचे दिया गया है बिटा जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो bank है b, a, n, k b, a, n, k इस तरीके से आपको circle करना है ठीक है आपको ये सारे word होने है park, b, a, r, k park यहाँ आप देख सकते हो लेकिन ध्यान रखिएगा कि जो भी आप लोग spelling word है वो सारे के सारे आपके circle में आने चाहिए park, p, a, r, k इस तरीके से आप circle करोगे ठीक है इस तरीके से सारे के सारे words आपको ढूनने है और उनको circle करना है next g, जो है learn the language ये language portion है विटा read the sentences that word are in bold are action words these action words tell us about actions that happen again and again action words वोते हैं बिटा जिन से हमें किसी काम के करने का पता चलता है जैसे खाना, पीना, सोना, रोना, पढ़ना, लिखना, नाचना, गाना ये सारे action words हैं इन सारे words से हमें पता चल रहा हैं कि कुछ न कुछ काम हो रहा है वो शब्द जिन से हमें किसी काम के होने का पता चलता है उन्हें हम action words कहते हैं फिर उठने के बाद उसने क्या काम किया? वोक की उसने कहां तक? अम्मा के साथ काम क्या किया है? उसने वॉक किया और रात को उसने क्या काम किया? sleeping, sleeps रात को वो सो जाता है अब जो action words होते हैं sentence में आप देखके ही पैचान सकते हो कि हाँ ये action word है ये कोई काम किया जा रहा है तो जब ये singular form में है singular means एक है अकेले किसी object की बात हो रही है तो उसके साथ हम s या es add करते है अगर वो plural form में है तो वो as it is ही लिखा जाता है जैसे play है अगर हमने यहाँ पे example यह है रमन का रमन plays football रमन football कहलता है तो अकेले रमन की बात हो रही है अकेला है नहीं singular है तो play के साथ हम s या es add करेंगे लेकिन अगर हम करें बात the boys play football the boys play football यहाँ boys हैं एक से जादा बच्चे हैं लड़के हैं तो हम लोग play को play ही रहने देंगे उसके साथ कोई s या es add नहीं करेंगे singular form में हम s या es add करते हैं जबकि plural form में verb को as it is ही लिखा जाता है same यही rule you and i के साथ भी implement होता है अब अगर next exercise पे हम चलें choose the correct form of the action word to complete each sentence अब यहाँ पर आपको हर एक sentence में two two option दिये गए हैं my mother my mother है single है अकेली है सिर्फ ममा की बात हुई है drinks my mother drinks coffee Raj and Anu अब दो हो गए Raj और Anu तो जो form होगी वो as it is ही लिखा जाएगी कुछ S-E-S add नहीं होगा eat ice cream Raj and Anu eat ice cream you run you और I के साथ भी verb का जो word है वो as it is ही लिखा जाएगा verb as it is ही लिखा जाएगी कोई S-E-S add नहीं होगा you run fast I cross the road carefully a tailor stitches S-T-I T-C-H-E-S E-S लगी गा बिटा a tailor stitches our clothes my grandparents live in कोची grand parents है बिटा means एक से जादा है grand parents means grand mother grandfather दोनों की बात हो रही है दो है एक से जादा है तो उसके जो वर्व होगी वो as it is ही लिखी जाएगी कोई S-E-S add नहीं होगा first one में आप लिखोगे my mother drinks जो second option है वो लिखोगे drinks coffee second one है Raj and Anu Raj and Anu दो होगे eat eat लिखोगे E-A-T eat ice cream you you के साथ क्या लिखते है run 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 you run fast I I के साथ क्या लिखोगे cross I cross the road C-R-O-S cross the road carefully a tailor a tailor a tailor stitch second option जो है वो लिखोगे S-T-I T-C-H-E stitch our clothes a tailor stitch our clothes my grandparents live L-I V-E L-I V-E live in Kochi done next है आपका choose the correct action word from the boxes for each sentence add S or ES to the action word if needed आप अगर यहाँ पे जो filling the blanks दे रखे हैं उनको आपको लिखना है और लिखने के लिए means आप लोगों को decide करना है कि अगर वो singular form में हैं तो उनके साथ S E S use करना है अगर वो plural है तो वर्ब को as it is ही लिखा जाएगा the cats अब cat है अगर simple एक cat की बात होती तो add होता हो लिकिन ये cats हैं जादा है it means वर्ब as it is ही लिखी जाएगी the cats drink milk the cats drink milk mini mini sings mini अकेली है तो S add हो जाएगा mini sings a song Miss Sharma Miss Sharma अकेली है add होगा teach Miss Sharma teach us English I wash my hands before eating food I wash my hands I के साथ कुछ भी S E I E S add नहीं होता है as it is ही वर्ड लिखा जाएगा the shop shop opens अकेली एक shop की बात हुई है अगर shops होता तो open आता लेकिन एक shop है तो opens आएगा O P E N S the shop opens at 9 A M the cat drink milk mini sings a song Miss Sharma teach us English I wash my hands before eating food the shop opens at 9 A M done ये पेज हो गया next page पे बिटा यहां पे कुछ words है जो आपको जो फिलप्स आप देख सकते हो इन फिलप्स में बिटा आपको double E या I E fill I E और double E in the blanks to complete the words यहां पे बिटा जो I E है ये double E है ये दोनों एक ही sound देते हैं लेकिन जो लेकिन जो word है बिटा वो different different है तो main motive ऐसे फिलप्स का यही होता है कि आपकी vocabulary जो है वो increase करनी है आपकी कौन सा कहां पर कौन सा फिलप्स लिखा जाएगा कौन सा word लिखा जाएगा और लिखने के बाद आप उन words को जोर जोर से पढ़ोगे फिर्स्ट वर्ड में I E fill up होगा N I E C E निस ठीक है बती जी जिसे हम कहते हैं चाचा की बिठी फिट निस पिटा means जो भी चाचा या ताया अंकल जो घर पे होते हैं उनके बच्चों को उनकी बेटी जो होती है उसे हम निस कहते हैं N I E C E निस नेक्स्ट फिट F A A T फिट फिट मेंस पैर सीड S A E D सीट सीड मेंस बीज उसके बाद है नमबर फोर पे आप देख सकते हो पीस P I E C E पीस मेंस टुकडा P I E C E पीस नमबर फाइब स्ट्रीट S T R A A T स्ट्रीट स्ट्रीट मेंस गली आपके घर जो होते हैं गली में किसी का घर होता है जैसे गलियों में घर होते हैं उसे हम स्ट्रीट कहते हैं गली गली को स्ट्रीट कहा जाता है S T R A A T स्ट्रीट गली को स्ट्रीट लास्ट वन इस बीस B E E S बीस बी होती है मदू मक्खी बीस मिस मदू मक्खिया आगे बिटा है लेजन दा पोएम बाई जे इब्राउन एंट सर्कल दा करेक्ट वर्ड इसमें आपको करेक्ट वर्ड को सर्कल करना है Oh, Where Do You Come Little Rain Drops इस पोएम का ना बीटा Little Rain Drops है इससे रिलेटेड जो वीडियो होगा जो भी इसका वाइस वर्जन है उससे आपको संड कर दूँगी Little Rain Drops Oh, Where Do You Come From You Little Drops Little के साथ क्या आएगा Crop आएगा या Drop आएगा Drops You Little Drops of Rain Pitter, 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 Pitter Down the Wind या Window Oh, Where Do You Come From You Little Drops of Rain Drops लिखा जाएगा पीटा, सिर्फ टी करना है इसे Pitter, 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 Pitter Down the Wind Pain Down the Window Pane You Won't Let Me Walk And They Won't Let Me Play They Won't Let Me Walk And They Won't Let Me Play And They Won't Let Me Go Out of Doors All At All Today They Put Away My Playthings Because I Broke Them All And Then They Locked Up All My Bricks And Took Away My Wall Then Say I Am Very Naughty But I Have Nothing Else To Do But Sit Here At The Window I Should Like To Play With You I Should Like To Play With You Goose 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 On Sunday My Father Goes To The Market To Buy Groceries He Always Buys Second One Buys Second One Buys Buys Tomatoes Tomatoes, Potatoes And Other Vegetable My Mother My Mother Takes Me My Mother Takes Me To The Park In The Afternoon My Brother Watches My Mother To पर फिर से इसे रिपीट कर लेते हैं on Sunday my father goes to the market to buy groceries he always buys tomatoes, potatoes and other vegetables my mother takes me to the park in the afternoon my brother watch TV in the evening at night my grandmother tells us a bedtime story last में बिटा आपको क्या करना है Sunday जो होता है, आपका फंडे जो होता है उस दिन आप कौन से तीन काम करते हो उसमें काम बताने, ठीक है action word जरूर यूज़ होना चाहिए उसमें आप क्या काम करते हो वो आपको लिखने हैं यहाँ पर three sentences done उसके बार नीचे आपको अपनी जो self assessment है वो करनी है आपको neighborhood की places means आगर आप market जाते हो तो आपको shops का पता है कौन से shop पे क्या मिलता है action words आपको यूज़ करने आए आपको पता चला action words किसे कहते हैं पोहम आपने सुनी और उसमें आपने correct word चूस किये आई-ई-डबल-ई के word जो हैं वो आपने सही सही spell कर दिये situation class में in act करनी है यह तो बिटा जब class लगेगी तब ही होका write a paragraph जो अभी हमने paragraph last में two paragraph हमने discuss की हैं एक में आपको three lines लिखनी है और एक में आपको philips करने थे वो आपने कर दिये हैं अगर कर दिये हैं तो ठीक किजिए I can do it on my own अगर आपने help से किये हैं I can't do it with help आप बिना help के नहीं कर सकते हो तो उस पर ठीक किजिएगा अगर बिटा आपको chapter में कहीं भी कोई doubt अभी रहता हो तो आप मुझे call कर सकते हो आप message कर सकते हो और अपना work जो है बिटा ब्यूटिफू लिखीजिएगा ओके thank you बिटा have a good day